चलते चलते। आप क्रिकेट खेलते हैं?
जी बिल्कुल खेलता हूँ।
कितने सालों से खेलते हैं?
आई थिंक मैं तकरीबन 10-12 साल से मैं खेल रहा हूँ।
आज लीग के बारे में जब सुना, 40 साल के बाद ऐसे मैचेस हो रहे हैं, वो भी Kashmir में, कैसा फील किया?
देखो सर, सबसे पहले मैं बताऊंगा कि जिनको हम उमूमन टीवी पे देखते थे क्रिकेट देखने, बाहर जाने का मौका नहीं मिलता, अब उनको सामने देखा। मोहम्मद कैफ, आपको तो पता ही कितने बढ़िया फील्डर रहे, अ, अ, cricket team, Indian Indian cricket team के लिए खेले हैं, एक मतलब उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए हैं फील्डिंग को लेके, बैटिंग को लेके। आ, उनको सामने मैं भी देख रहा था और बड़ा मौका है। देखो हम तो इसमें खेल नहीं पाएंगे, लेकिन हमारे लिए एक, एक इंस्पिरेशन है हमारे लिए। वो यहाँ पे खेलेंगे, हम देखेंगे। और पहली मर्तबा, अभी कहा जा रहा है कि पुराने ज़माने में एक मैच हुआ था लेकिन हमने नहीं देखा, हम पहली आज पहली बार देखेंगे लाइव और लेजेंडरी क्रिकेट्स के सामने। ये तो वो लेजेंड्स हैं जो क्रिकेट के माहिर हैं। इनके
Kashmir में तो गली क्रिकेट बड़ा फेमस है, हम भी खेलते हैं, आप भी खेलते हैं और बचपन में भी खेला होगा और देखा भी है। आपको लगता है कि आप गली क्रिकेट के साथ साथ यहाँ के लड़कों में एक अलग सी स्पार्क है, इंस्पिरेशन है और वो भी इंडियन क्रिकेट टीम में जाना चाहते हैं?
बिल्कुल, हमारे प्लेयर, हमारे सीनियर प्लेयर्स को देखो, परवेज़ है, आबिद है या बाकी सारे ऐसे, इमरान फास्ट बॉलर है, उमरान मलिक, मतलब इन चीज़ों से हम इंस्पायर होते हैं। अब ये यहाँ पे खेलेंगे, आप देखो इसमें कितने फ़ायदे होंगे। एक तो यहाँ पे थोड़ा सा बूस्ट मिलेगा और यहाँ पर एक क्रिकेट को लेकर हमें देखा जाता था कि यहाँ पे फुटबॉल ऐसी चीज़ें होती थी टूर्नामेंट लोकल लेवल पे, लेकिन अब क्रिकेट, वो भी इंटरनेशनल क्रिकेट पहली बार देखने को मिलेगा। इससे देखो हमारा नाम कहाँ जाएगा। और इतना ही नहीं, जो लोग आगे जाना चाहते हैं ना, हम क्रिकेट खेलना चाहते हैं आगे जाके, तो उनके लिए एक इंस्पिरेशन है, वो देखेंगे, उनसे मिलेंगे।
ये भी आपको आपने देखा होगा स्टेडियम्स की अगर मैं बात करूं, आपको लगता है कि थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाना है, थोड़ा लेवल ऑफ मार्किंग बढ़ानी है, जिस तरीके से बाहर में हमने देखा बड़े डिफरेंट स्टेडियम्स बनाए हैं, मल्टी स्टेट उसको डेवलप किया गया है। यहाँ के स्टेडियम्स के बारे में अगर बात करेंगे, जब ऐसे मैचेस होंगे तो कितना कुछ और डेवलप करना है?
जी बिल्कुल, ये तो आपने सही कहा, जितने हमारे यहाँ पे यहाँ स्टेडियम्स है वो इस लायक नहीं कि इंटरनेशनल क्रिकेट्स खेले जाए, लेकिन अगर ऐसी लीग्स यहाँ पे हो, ऐसे प्लेयर्स आते हैं यहाँ पर, तो ऑब्वियसली यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन जो है इन चीज़ों को, जो इंफ्रास्ट्रक्चर इसको बढ़ाने की कोशिश करेगी। अभी देखिए बख्शी स्टेडियम कितना अच्छा बन के आया है, अभी हमने सुना कि वहाँ पे एक जो टर्फ तैयार की जा रही है, तो बाहर के वो एक्सपर्ट्स इसको बना रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो अग, अगली बार जब आना चाहेंगे तो खुद कैफ ने कहा कि मैं Kashmir दोबारा आऊँगा और आना चाहूँगा। आप देखिए कि अगर इस तरह से प्रोग्राम्स हुए, यहाँ पे क्रिकेट खेले खेला गया, तो ऑब्वियसली एडमिनिस्ट्रेशन इस इंफ्रास्ट्रक्चर को और बढ़ाएगी, ताकि इससे हमारे जो टैलेंट है वो भी आगे बढ़ने में मदद मिल पाएगी। ये बहुत अच्छी खबर है।
बहुत बहुत शुक्रिया जी, thank you very.
Thank you sir, thank you sir.
Chaltay Chaltay Cricket की जब बात चलती है तो कई सारे खिलाड़ी Kashmir में क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं और क्रिकेट को प्यार करते हैं। भाई मैं भी क्रिकेट खेलता हूँ और क्रिकेट मुझे भी पसंद है। शायद ही कोई ऐसा शख्स होगा जिसे क्रिकेट से प्यार नहीं। आपका नाम?
नहीं, बिल्कुल वो ऐस
बस ये बताओ, क्रिकेट दिल से खेलते हो या टाइम पास के लिए खेलते
नहीं, टाइम पास के लिए क्रिकेट क्रिकेट नहीं होता है, वो टाइम पास ही होता है।
हो? ओके ओके,
क्रिकेट खेलने के लिए क्रिकेट खेलना ज़रूरी है।
क्या बात है। कह सकते हैं कि आपका भी फेवरेट गेम क्रिकेट है।
बिल्कुल।
आज आपने सुना कि लीग हो रही है 40 साल के बाद, लेजेंड्स Jammu Kashmir, Kashmir में बख्शी स्टेडियम में एक बड़ा नाम इरफान पठान होगा, कई सारे और खिलाड़ी होंगे, हरभजन सिंह या इनफैक्ट आपने देखा मोहम्मद कैफ यहाँ आए हुए हैं, नमन ओझा है। भाई लग रहा है कि दोबारा से Kashmir में वो क्रिकेट की बहार, इंटरनेशनल क्रिकेट की बहार आ।
असल में ऐसा है कि क्रिकेट तो कभी Kashmir से बाहर गया ही नहीं। अब लेकिन एक चीज़ है कि इंटरनेशनल क्रिकेट Kashmir से बाहर गया है। पिछले तीस चालीस साल की अगर हम बात करें, इंटरनेशनल क्रिकेट यहाँ खेला नहीं गया। हमारे लिए अफसोस की बात है क्योंकि हम जैसे क्रिकेट खेलने वाले बंदे, वैसा प्लेटफॉर्म हमें मिला नहीं, हमें देखने को मिला नहीं। हम बस टीवी तक ही महदूद रहे। टीवी से बाहर आज पहली दफ़ा यहाँ क्रिकेट के लेजेंड्स आ रहे हैं, क्रिस गेल आ रहे हैं, इयान इयान बेल आ रहे हैं। तो वहाँ जाके हमें कुछ एक वो क्या कहते हैं ना, वो एक अलग सा एटमॉस्फेयर देखने को मिलेगा, हमें भी सीखने को मिलेगा। और हमारे जो नौजवान हैं जो अभी देखा जाए तो ड्रग्स की ओर जा रहे हैं, तो उन्हें भी एक मैसेज आएगी कि ये वो चीज़ है जहाँ से आपको रुतबा मिलेगा।
आपको लगता है कि देर आए मगर दुरुस्त आए, बहुत पहले होना चाहिए था, या थोड़ा सा हमने देखा आईपीएल की लीग्स हुई या बाकी लीग्स हुई जिन्हें देखने के लिए हम बाहर जाते थे, अब अब Kashmir में भी ऐसी लीग्स हो रही है, आपको लगता है कि देर आए दुरुस्त आए?
Exactly, it's always better when you start afresh. The thing is कि uh, अभी जो हमें देखने को मिलेगा, हम अफसोस ना करें, बेहतर वही रहेगा क्योंकि जहाँ से शुरुआत हो जाए वही बेहतर है। अभी uh, यहाँ पे uh, जो लेजेंड्स लीग शुरू हो रही है, इंटरनेशनल क्रिकेट फिर से आ रहा है। मैं चाहता हूँ कि हमारी हमारी एज ए क्रिकेट फ़ैन हमारी ऐसी ख्वाहिश है कि न कि लेजेंड्स लीग बल्कि बाकी आईपीएल की मैचेस भी यहाँ पे हो और इंटरनेशनल मैच चूँकि यहाँ पे ऑलरेडी खेला गया है वो भी यहाँ पे खेला जाए फिर से, क्योंकि we have that kind of platform here, we have the cricket stadium here.
So how personally you believe that we have a fantastic talent when we talk about the, you know, especially the youngsters, the youngsters, youth, जो क्रिकेट गली नुक्कड़ आपने भी खेला है, मैंने भी खेला है, है? टेनिस बॉल से।
Exactly. ऐसा है कि क्रिकेट टैलेंट की अगर बात करें तो यहाँ पे टैलेंट की कोई भी कमी नहीं है। मैं अपने मैं खुद भी हफ्ते में दो बार तो क्रिकेट खेलता ही खेलता हूँ, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मैंने ऐसे लड़के देखे हैं, शायद मुझे नहीं लगता कि बाकी सारे स्टेट्स में भी वैसे लड़के होंगे, इतना टैलेंट है हमारे पास।
तो your favourite sports player, sportsman, specially cricket की अगर मैं बात करूँ, आपके फेवरेट इंस्पिरेशन क्रिकेट, इंटरनेशनल क्रिकेट,
इंटरनेशनल और बहुत सारे नाम हैं।
कोई स्पेशल खिलाड़ी, फेवरेट खिलाड़ी आपका?
M S Dhoni.
M S Dhoni, wow, salute to Dhoni, always in front. So thank you so much for talking to us, बहुत बहुत शुक्रिया। अब लीग का इंतजार आपको भी है, मुझे भी, एक साथ मैच देखेंगे।
बिल्कुल ज़रूर, थैंक यू.
चलो पहले से तो बेहतर है।
अभी और बेहतर होगा क्योंकि मोदी जी देंगे कृषि के उपकरणों और खाद पे सब्सिडी, साथ ही किसान सम्मान निधि में मिलने वाले छह हजार रुपए को बढ़ाकर दस हजार कर देंगे।
सच में?
हाँ, क्योंकि जहां भाजपा वहां विकास।
शांति, स्थिरता और विकास, Jammu Kashmir को मोदी पर विश्वास।
Chaltay Chaltay लेकर बात करें तो अब लेजेंड्स आ रहे हैं, चालीस साल के बाद दोबारा से Kashmir में लेजेंड्स की गेम दिखाई देने जा रही है। एक साइड से हमारे Kashmir में भी लेजेंड्स हैं, मगर वो छुपे रहे, वो दिखाई नहीं दिए, या कह सकते हैं कि आपको लगता है कि उनको जिस तरीके से प्लेटफॉर्म पे लाना चाहिए था, प्रोड्यूस करना चाहिए था, ऐसा कुछ हुआ नहीं। मगर अब जब ये चालीस साल बाद हो रहा है तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या लगता है आपको? चलिए गेम तो होनी होनी है, मगर Kashmir के लेजेंड्स के लिए क्या कुछ होना चाहिए, ये यंगस्टर्स के लिए जो स्पेशली एक फीवरिंग टैलेंट रखते हैं?
देखिए, अभी अगर देखेंगे तो इन्होंने ये बताया कि लेजेंड्स है, सारे रिटायर्ड प्ले, ये प्लेयर्स हैं जो इसमें खेल रहे हैं। इकतालीस सालों के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट फिर से आ रहा है, क्योंकि इसमें इंटरनेशनल खिलाड़ी भी है, ए एन बेल है या क्रिस गेल है, बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं, इवन नेशनल खिलाड़ी भी उसमें मसरूफ़ दिखेंगे हमें इस लीग में। लेकिन एक कमी है कि जिस तरह से हमने इनको पहले भी बताया, डिसअपॉइंटमेंट काफ़ी होती है जब यहाँ के खिलाड़ी इन जैसे प्लेटफॉर्मों पर नहीं खेलते हैं। अलबत्ता कुछ परसेंटेज तो रखनी ही थी, जो jammu Kashmir के खिलाड़ी हो है उनको खेलने की इजाज़त होनी चाहिए थी।
राइट, Kashmir एग्जैक्टली, उनको इजाज़त होनी चाहिए।
अगर लेजेंड्स भी खेल रहे हैं, चलो मान लिया कि रिटायर प्ले, प्लेयर जो है वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन चंद परसेंटेज लोकल टच इसमें होना चाहिए था, उससे ज़्यादा ये फॉर्मेट जो है काफ़ी ज़्यादा फल फला और फूल फूल जाता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
लेकिन उसमें एक बात मैं आपको कहूँ कि अगर यहाँ पर लोकल टच इस लीग में होता तो बड़ी जो है क्राउड जो है ये उमड़ सकती थी, लेकिन आज हमें लग रहा है कि वो कमी हमें महसूस होगी।
आपको लगता है कि थोड़ा डिफिकल्ट होगा मैनेज करना सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर, when you have international players all round, थोड़ा सा उनको ये भी डर रहता है कि हम किसी ऐसी जगह पर जा रहे हैं जहां सिक्योरिटी का भी, क्योंकि यहाँ आपको पता है, तो इन चीज़ों का कितना चैलेंजिंग होगा ख़ासतौर पे, क्योंकि ऐसे मैचेस मैनेज करना, आप दिल्ली बॉम्बे की बात नहीं कर रहे हैं, Jammu Kashmir की बात कर रहे हैं, Kashmir की बात कर रहे हैं। चलिए Jammu में तो लीग हो गई, मगर जब आप Kashmir की बात करते हैं, नो डाउट हालात सुधर चुके हैं या ठीक हो चुके हैं, मगर सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर या जो भी इन बिटवीन जो सिक्योरिटी इन्हें चाहिए ख़ास तौर पर, आपको लगता है थोड़ा डिफिकल्ट होगा मैनेज करना, एक क्राउड भी मैनेज करना, एक गेम को भी मैनेज करना, और अगले चालीस चालीस साल के बाद?
देखिए, already Jammu and Kashmir is a very sensitive state, you know, तो उसमें ऑलरेडी हमने देखा है कि सिक्योरिटी के माकूल इंतजाम ऑलरेडी रहती ही है।
एग्जैक्टली राइट,
एक बड़ा कंसर्न रहता ही है जब इस तरह के हाई प्रोफाइल प्लेयर जो है वो यहाँ पर खेलने आएंगे, तो उसमें अगर देखेंगे तो ऑलरेडी यहाँ पर सिक्योरिटी के माकूल इंतजाम तो रहते ही है। अब एक्स्ट्रा जो फोर्सेज है वो भी इसमें लगाए जाएंगे और एक्स्ट्रा फोर्सेज इनको पूरी तरह से सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी, तो उसमें नहीं लगता है कि कुछ उस तरह का प्रॉब्लम होगा। अलबत्ता जो हाई प्रोफाइल प्लेयर्स होते हैं उसके लिए सिक्योरिटी का इंतज़ाम रखना ये चैलेंजिंग होता है सिक्योरिटी के लिए।
बात करेंगे, बहुत बहुत शुक्रिया। गली क्रिकेट तो याद आएगा ही आएगा।
श्योर श्योर, उसमें तो ये तो कंसर्न रहता है कि हम फिर से वो चीज़ें खेलें।
चलिए जी, आपने देखा कि एक साइड से जब हम स्पोर्ट्स को लेकर बात करते हैं तो कई सारी चीज़ें याद आ जाती है, कई सारे ऐसे पल याद आ जाते हैं। ख़ास तौर पर अगर Kashmir की ही बात करूँ मैं, मुझे याद है कि जब मैं खुद गली क्रिकेट खेलता था, टेनिस बॉल से खेलता था, अब बैट मैनेज करना, बॉल मैनेज करना बड़ा डिफ़िकल्ट होता था, क्योंकि एवेन्यूज़ को लेकर हम बात करेंगे, फिनेंशियल कंडीशंस इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं थी। मगर when you have strong you know people all around, specially in Kashmir, अब आप देखिए कि लीग के साथ कई सारे लोग जुड़ रहे हैं और यहाँ का यंग टैलेंट जुड़ रहा है, लोकल टैलेंट जुड़ रहा है। और इसके साथ साथ मैं कहूँगा कि जिस तरीके से टूरिज्म आगे बढ़ रहा है और टूरिज्म के साथ साथ जब हम क्रिकेट को लेकर बात करेंगे, ऐसी लीग्स जो अब प्रोड्यूस होगी उससे क्या होगा, डेफिनेटली यहाँ की इकॉनमी भी बढ़ेगी और साथ ही साथ एक डिफरेंट इंपैक्ट बढ़ेगा, डिफरेंट इंप्रेशन पड़ेगा अदर स्टेट्स में भी। अब Kashmir में भी ऐसा हमें इंतज़ार रहेगा उस पल का जब आईपीएल जैसी लीग्स या वर्ल्ड कप जैसे मैचेस या कुछ ऐसे international you know test matches दोबारा से Kashmir में होंगे, क्योंकि हमें याद है हमने बचपन में सुना था यहाँ वेस्ट इंडीज़ और India का मैच हुआ था जिसमें क्रिस लॉयड या कह सकते हैं कि ख़ासतौर पे कपिल देव वगैरह जो है खेले थे। मगर साथ ही साथ जब कि आप देखें मोहम्मद कैफ है, नमन आहूजा है और सारे कई ऐसे लोग हैं। अब यहाँ पर क्रिस गेल आ रहे हैं, इरफान पठान खेल रहा है, हरभजन सिंह आ रहे हैं, या कह सकते हैं कि कई ऐसे प्लेयर्स आ रहे हैं जो Kashmir के इस खूबसूरत वादियों के साथ साथ, इन फ़िज़ाओं के साथ, इन बहारों के साथ, इन फूलों की रंगत के साथ साथ एक अलग सी खूबसूरती छोड़ेंगे, जिसे हम कह सकते हैं Kashmir में, जी हाँ, फूलों की महक के साथ, वादियों की महक के साथ, जी हाँ, Kashmir में क्रिकेट की बहार। और इसी बहार को लेकर बात करें, हमें भी इंतज़ार रहेगा कि कब यहाँ पर, जी हाँ, वो लाइट्स ऑन होगी, वो मैचेस स्टार्ट होंगे, उसके बाद सीटियाँ बजेंगी, बटरफ्लाइज पेट पेट में जो है किगल करेगी और साथ ही साथ मैं कहूँगा कि हम कहेंगे ये रहा छक्का और ये रहा हाउस दैट. और अगर कोई डिसअपॉइंटमेंट होती है तो कई सारी एक्सप्रेशंस, रिएक्शंस रहती है, क्योंकि स्टेडियम में सारी चीज़ें देखने को मिलती है। मगर अब Kashmir में और लीग्स के साथ साथ लेजेंड्स और लेजेंड्स के साथ एक नया नजरिया। फिलहाल thank you so much for joining us. This is all about today. I hope Chaltay Chaltay Irfan Fazil के साथ टिकटॉक टिकटॉक आज आपने नई चीज़ देखी होगी। फीडबैक देना ना भूलिएगा। इजाज़त दीजिए मेरे कैमरा पर्सन मोहम्मद शफी, मेरे वीडियो एडिटर साहिल मजीद को। बने रहे, देखते रहे Gulistan news national television channel. Good bye and take care. Chaltay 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 Chaltay.
Srinagar Srinagar Srinagar. हमारे Jammu में इतने टूरिस्ट कब आएंगे?
अब आएंगे, क्योंकि मोदी जी यहाँ के ऐतिहासिक स्थानों को इंटरनेशनल पहचान दिलाएंगे। मेट्रो और इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा, Jammu बनेगा स्पेशल टूरिस्ट हब।
सच में?
हाँ, क्योंकि
जहां भाजपा वहां विकास। शांति, स्थिरता और विकास, Jammu Kashmir को मोदी पर विश्वास।